दोस्तों, हमारे मॉनिटर्स के वीडियोस के नीचे बहुत सारे आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि हमें बड़ा मॉनिटर क्यों लेना चाहिए, बड़ा मॉनिटर से फायदा क्या होता है या कोई नुकसान भी होता है क्या, बड़े मॉनिटर में हमें कौन सा मॉनिटर बाय करना चाहिए उसके बारे में आप बताइए, और आपने 27 इंच मॉनिटर ही क्यों अपने लिए सेलेक्ट किया हुआ है, इसके पीछे का क्या राज है, उसके बारे में वीडियो बनाइए। सो ये वीडियो बिल्कुल इसी बारे में होने वाली है। फुल इंफॉर्मेशन पर हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि आखिर में बड़े मॉनिटर हमें क्यों लेना चाहिए, क्या-क्या है इसके बेनिफिट्स, और मैंने 27 इंच ही क्यों बाय किया हुआ है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, और इससे बड़ा मॉनिटर क्या आपको लेना चाहिए, उससे क्या फायदे हो जाएंगे और क्या नुकसान हो जाएगा, उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। इसे समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला भी बढ़ाते रहें। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है। कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही वीडियोस आती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं तो बड़ा मॉनिटर लेने का सबसे बड़ा कारण की अगर हम बात करें तो वो होता है डिस्टेंस। डिस्टेंस का हमें डिस्टेंस मिल जाता है। जब भी हम छोटे मॉनिटर्स को लेंगे, छोटे मॉनिटर जैसे मान लीजिए अगर हम 20 इंच पे काम कर रहे हैं या 22 इंच पे काम कर रहे हैं, तो उसके टेक्स्ट को पढ़ने के लिए हमें उसके काफी करीब रहना होगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जिसके वजह से क्या होता है, उसका जो लाइट होता है, जो व्हाइट लाइट है या फिर उसकी जो ब्लू रेज वगैरह जो निकलती है, वो डायरेक्ट हमारे आंखों पे पड़ती है। और अक्सर आप ये ध्यान देंगे कि जब भी आप काफी नजदीक से किसी भी स्क्रीन को देख रहे होते हैं तो उसका बुरा असर आपके आंखों पर पड़ता है, और वो जो आंखों से होता हुआ आपके ब्रेन पर भी पड़ता है। आप टेंशलाइज भी होते हैं, आपकी नींद खराब होती है, बहुत सारी चीजें हैं जो मैटर करती हैं। इसीलिए कहा जाता है कि आप जो है बड़ी स्क्रीन लीजिए। बड़ी स्क्रीन से होगा क्या कि बड़ी स्क्रीन जब भी लेंगे आप मॉनिटर से और अपने बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ाएंगे, क्योंकि उसको थोड़ा सा दूर से देखना पसंद करेंगे। अगर पास से देखेंगे तो बार-बार इधर से उधर आपको गर्दन करना पड़ेगा, आपका गर्दन दर्द होगा और आपको पीछे जाना पड़ेगा। तब जो है जिससे क्या होगा कि मॉनिटर उसके स्क्रीन से और आपके आंखों के बीच का जो डिस्टेंस है वो बढ़ गया। सबसे बड़ा बेनिफिट्स ये होता है। दूसरी चीज क्या होता है कि कोई भी सॉफ्टवेयर, जैसे मान लीजिए अगर आप एडिटिंग्स कर रहे हैं, तो जब आप बड़ा मॉनिटर्स लेते हैं तो उसके सभी जो ब्लॉक्स होते हैं वो सारे के सारे बिल्कुल क्लियर दिखाई देते हैं। टाइमलाइंस आपको बड़ा मिल जाता है, ओवरऑल पूरा जो इमेजेस है वो बड़ा होकर के मिलता है, जिससे विजुअलिटी में काफी आसान होता है। लेकिन एक चीज और ध्यान देने वाली बात है कि आखिर में कितना बड़ा, तो अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो अगर आपका टेबल की जो चौड़ाई है वो 2 फीट है, तो 2 फीट के बाद अगर आप चेयर पर बैठते हैं तो 1 फीट पीछे आप बैठ जाएंगे, तो आपका डिस्टेंस मॉनिटर से करीब करीब 2.5 से 3 फीट हो जाएगा। तो 2.5 से 3 फीट दूर से देखने के लिए जो सही, जो साइज परफेक्ट बैठता है वो बैठता है 27 इंच। इस मॉनिटर का जो एक्सपीरियंस है ढाई से तीन फीट पर बहुत ही बेहतरीन आता है, उसकी विजुअलिटी भी बहुत अच्छी आती है, आपको गर्दन ज़्यादा हिलाने उलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़्यादा पास भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जितने भी टेक्स्ट वगैरह हैं वो बहुत ही परफेक्टली आपको दिखाई देते हैं। लेकिन अगर आप इससे ऊपर का मॉनिटर अगर आप यूज़ करते हैं, मान लीजिए बत्तीस इंच यूज़ करते हैं, तो बत्तीस इंच के अंदर क्या होगा कि अगर आप इसी डिस्टेंस से देखते हैं, अगर आपके जो टेबल की जो चौड़ाई है वो दो फीट या फिर तीन फीट तक है और आपके सीट का आपको बैठने की जो दूरी उतना ही है, तो अब यहां पर आपके गर्दन में पेन होने का डर है, क्योंकि पूरी विजुअलिटी लेने के लिए, बत्तीस इंच की विजुअलिटी लेने के लिए आपके गर्दन का मूवमेंट ज़्यादा हो जाया करेगा, जिससे आपके गर्दन में दर्द होगा, आप परेशान से हो जाएंगे। उसके लिए आपको ध्यान में रखना होगा कि क्या आपके टेबल का जो चौड़ाई है वो उतना है। अगर तीन फीट की चौड़ाई आपके टेबल की हुई और उसके बाद आप एक फीट दूर बैठ रहे हैं, तो यानी करीब करीब चार से साढ़े चार फीट के दूरी पर अगर आप बैठ करके आप देख रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपके लिए बत्तीस इंच अच्छा हो सकता है। लेकिन वो दूरी अगर मेंटेन नहीं हुई तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकता है। तो साइज के साथ में ही आपको रेजुलेशन का भी ध्यान रखना है। रेजुलेशन का मतलब फुल एच डी टू के और फोर के। ये ध्यान इसलिए रखना जरूरी है कि अगर मान लीजिए, अब यहीं पर हम बात करेंगे अपनी कि मैंने सत्ताईस इंच क्यों लिया हुआ है। सत्ताईस इंच तक क्या होता है कि सत्ताईस इंच तक अगर आप फुल एच डी monitor use कर रहे हैं तो इसके जो पिक्सल है, जो पिक्सलेशन की जो प्रॉब्लम होती है वो आपको नहीं आती है। सत्ताईस इंच तक जो है पिक्सल का जो प्रभाव है वो बिल्कुल भी पता नहीं चलता और स्मूथ आपको डिस्प्ले मिलता है। लेकिन फुल एच डी में जैसे ही आप बत्तीस इंच पे जाएंगे तो उस कंडीशन में भी उतना प्रॉब्लम तो नहीं करता है, लेकिन पिक्सलेशन की प्रॉब्लम थोड़ी सी बढ़ जाती है। अगर व्हाइट स्क्रीन पर ब्लैक टेक्स्ट को देखेंगे तो वहां पर उतनी प्रॉब्लम नजर नहीं आएगी, लेकिन अगर ब्लैक स्क्रीन पर व्हाइट टेक्स्ट को अगर देखते हैं, छोटे-छोटे टेक्स्ट को देखेंगे तो वहां पर पिक्सलेशन की प्रॉब्लम आपको आंखों से दिखेगी। अगर आप चार फीट से कम पर दूरी पर हैं, जितना पर सत्ताईस इंच देख रहे हैं उसी दूरी पर अगर आप बत्तीस इंच रख लीजिए तो आपको पिक्सलेशन की प्रॉब्लम नजर आने लगेगी, क्वालिटी आपको थोड़ा सा डाउन होता हुआ दिखाई देगा। तो इसीलिए अगर बत्तीस इंच में फुल एचडी ले रहे हैं तो आपको अपनी दूरी बनानी होगी, नहीं तो वहां पर प्रॉब्लम आएगी। अगर वो प्रॉब्लम नहीं चाहते हैं, दूरी से भी थोड़ा सा आपको नजर आएगा क्वालिटी डाउन होती हुई, फुल एचडी में लगेगा जब स्क्रीन का साइज बढ़ेगा, वहां पर एक्चुअल यानी कि आपको प्रॉब्लम ना हो, वहां पर कम से कम बत्तीस इंच में बढ़िया विजुअलिटी चाहते हैं तो आपको टू के रेजुलेशन के साथ में लेना होगा। टू के के रेजुलेशन के साथ में अगर बिल्कुल पास से भी देखेंगे तो पिक्सलेशन की प्रॉब्लम नहीं आएगी, बिल्कुल फैलेगा नहीं टेक्स्ट वगैरह, पिक्सल्स नहीं दिखाई देगा और आपको बिल्कुल स्मूथ डिस्प्ले मिलेगा। और फोर के की तो बात ही अलग है, फोर के बत्तीस इंच में बहुत परफेक्ट चलेगा, लेकिन जरूरत नहीं है, प्राइस फोर के की बहुत ज्यादा है, टू के में आपका काम चल जाएगा। अगर मॉनिटर अपने लिए सस्ते में बत्तीस इंच लेना चाह रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि कम से कम टू के लीजिए, फोर के ले रहे हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन टू के जरूर लीजिए। और अगर बजट कम है और सस्ते में ही लेना चाहते हैं, फुल एच डी ही चाहिए, तो आप 27 इंच तक ही रहिए, क्योंकि हम लोग भी बजट में काम करना चाहते हैं, तो 27 इंच तक में फुल एच डी में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आती है। आप पास से देख करके या दूर से देख करके, जितने भी मतलब 2 फीट का अगर आपका टेबल है तो 3 फीट पर देखते हैं आप, फुल फ्लैश में आप काम करेंगे, बिल्कुल ना तो आपके आंखों को दिक्कत होती है, वो दूरी भी अच्छी खासी मिल जाती है, आपके आंखों को भी रिलैक्स मिलता है और साथ में ही जो है जो विजुअलिटी होती है वो भी बहुत अच्छा दिखता है। तो इस तरीके से ये फायदे और ये नुकसान होते हैं। नुकसान की अगर हम बात करें तो नुकसान कुछ भी नहीं है, अच्छा एक्सपीरियंस के लिए आपको बड़ा मॉनिटर लेना ही पड़ेगा। नुकसान वहीं पर है जहां पर जगह कम है, कम जगह पर दुकान वगैरह में है, कम ही जगह है, आपको बिल्कुल मॉनिटर के पास में बैठना है तो बड़ा मॉनिटर लेंगे तो वहां पर नुकसान है, क्योंकि आपकी गर्दन में दर्द हो जाएगा, अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। बड़ा मॉनिटर आपको उतना ही दूरी बना करके रखना होगा और उसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा होता है। 27 इंच फुल एचडी के लिए बहुत अच्छा है, 32 इंच वर्किंग को ध्यान में रखते हुए बहुत अच्छा मॉनिटर है, लेकिन वहां पर कम से कम उसका रेजुलेशन टू के होना चाहिए, फिर बहुत ही एक्सेस मजा आएगा आपको। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को Subscribe करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है। और दोस्तों कमेंट करना ना भूलें, वीडियो को शेयर भी कर दिया करें, काफी लोगों तक की जानकारी पहुंचती रहे। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियोस को देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए आप सभी को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।